आप सभी जानते होंगे इने और अगर नहीं भी जानते हैं तो मुझे ज्यादा आश्चरी नहीं हैं क्योंकि इस देश में एक सरे सा होता है कि वीरों का जो सम्मान उनको मिलना चाहिए वो नहीं मिलता है तो मैं आप सभी को बता दूँ ये हैं अमरत पाल सिंग जी और ये द जब मैंने ये द्रश्य देखा तो छाती फट गई होगी उस मा की जो अपने जवान बेटे को इस परकार से कंदा लगा रही अगनेवीर और आर्मी में क्या अंतर है ये आप देख लिजे जब एक आर्मी का जवान सहीद होता है तो उसे पूरा सेन्य शमान दिया जाता है और जब ये अमरत्पाल जी इसी मिट्टी के लिए सहीद हुए उनका सम्मान कुछ इस परकार से वा कि उनके ही माता बेनों ने उनके अर्थी को अंतिम जगे तक पहुँचा है तो आप सोचिए कि क्या बीता होगा उस माक के कलेजे पे कि जिसका बेटा जब सेना में भरती होने गया तो कितने पड़ाव पार करके भरती हुआ और इस मिट्टी के लिए वह सहीद हो गया और उसको कोई भी सम्मान नहीं दिया गया वो भी तिरंगे का हगदार था लेकिन उसका तिरंगा नहीं आया आप सोचिए क्या बीती होगी सहीद अच्छे तो लगते हैं लेकिन दूसरे के यहाँ जब अपने घर में होते हैं तब कलेजा फट जाता है किसी कवी ने कहा है कि यहां मजबूत से मजबूत लोहा तूट जाता है यहां मजबूत से मजबूत लोहा तूट जाता है और कही जुटे कटे हो तो सचा तूट जाता है ऐसा ही कुछ हुआ है हमारे इस जवान के साथ आप खुद सोचिए कि जब मात्र भूमी के लिए कोई जवान सहीद होता है तो उनमें इतना भेदभाव क्यों? अगर अगनिवीर आर्मी ही है तो उसके बावजूद इतना भेदभाव क्यों? माना पेरा मिलिटरी फोर्स को आपने सहीद का दरजा आज तक नहीं दिया है उनकी पेंशन सुईदा आज तक नहीं दिये लेकिन कम से कम जो भारत की सबसे आनबान शान माने जाने वाली आर्मी जिसका गुनगान करते तुम रुकते नहीं हो सर्जिकल स्ट्राइक की बात करते हो बार-बार जब विदेशों में जाते हो तो इसी आर्मी के नाम पर आप छाती चोड़ी करते हो आज उसी के जवान इस परकार से घर लोट रहे हैं कि एक प्राइवेट एम्बुलेंस में इनका जो सव है वो गाउं के अंदर अपने घर के अंदर छोड़ के जवान चले जाते हैं उसके बाद में माता पिता उसकी बहने उसको कंदा लगा कर उसके अंतिम संसकार के लिए लेकर जा रहे वो भी बिना किसी सम्मान की कम से कम पहले ये तो फील होता था उस गाउं में तिरंगा फैराने का अदिकार सिर्फ उसकी माँ मना होना चाहिए उसकी माँ को इस पेसल क्येंसा कार्ड मिलना चाहिए जिससे पता चले पूरे देश में कि ये स्हीद की मा है आग आज वो दिन तो दूर वो तो बहुत दूर हो गया कि सहीद जो देश के लिए हो रहे हैं उनके सम्मान तो चलो छोड़ो उनका जो एक सम्मान तरसे निक सम्मान तिरंगा वो भी इसको नशीब नहीं हुआ कहां पर लाके रख दिया है आप सोचिए इस आर्मी को और जो आर्मी की तैयारी करने वाले युवा रात दिन जो मेनत करके बढ़ती होते हैं और इस देश की मिटी के लिए मर मिटने के लिए तैयार रहते हैं आपने देखा होगा अभी जो युद का दोर चल रहा है वहां पर जो सईद हो रहे हैं आम लोगों को घरों से बार निकाला जा रहा है और वहां पर अपने देश के लिए मर मिटने के लिए तो तैयार होते हैं वह होती है वहां की सेना और सेना के साथ एसा दुरुभागे पून व्यवार कता ही सरम जब एक छोटा सा सेलिप्रिटी चोटे बिग बोश जैसे टास दी जाता है तो वहां का मुख्यमंत्री हाथ खड़ा करके जल्करे लगाता है कि हम सपोर्ट करेंगे इसको तहां गए वो जो मिट्टी पर जो लड़ रहे हैं जिन्होंने अपनी जान तक देती सरवचे बलिदान बोला जाता है कि कोई अपनी जान दे दे उसको और उनका ये सम्मान आज कोई मुख्यमंत्री नहीं खड़ा हुआ क्यों क्यों क्योंकि ये पसिद नहीं है इनको जानते नहीं है जिन लोगों के तुमने हाथ पकड़ रखे न उनसे तुम्हारे चार वोट आ जाते है अरे सहीदों के लिए लोग जो लड़ रहे हैं हम तो कई दिनों से मैंने कई बार ये कहा है कि सहीदों का इतना सम्मान होना चाहिए क्योंकि मुझे पता है जिसके परिवार से सहीद होता है उसकी मा से मिलो कभी उसके परिवार से मिलो लोग चार दिन रहते हैं सहीद की मूर्ती के आज पास वो मा वो गम जिन्दगी भर नहीं भूलती लेकिन एक चोटा सा उसके पास में सम्मान रहता है कि उसका बेटा इस देश के लिए सहीद हुआ एक सहीद इसमार्ग बनता है जिसकी याद में वो हमेशा बेठी रहती है आज वो भी आपने छीन लिया है आपने सोचा नहीं एक बार इन परिवार के साथ में क्या भीतरी होगी और साहिद कोई देश में कोई भी मीडिया चेनल इस पे चर्चा भी नहीं कर रहा होगा क्यों? उनका कभी कोई सहीद नहीं हुआ किसी नेते का बेटा कभी आर्मी अगनी वीर जो इतनी अच्छी पोलिस है किसी नेता या किसी मिनिस्टर का बेटा जाना तो चाहिए इसमें कोई नहीं जाता नहीं कोई चर्चा करे पर कम से कम एक छोटा सा सम्मान एक सेनी को मिलना चाहिए, वो इन अगनी वीरों को भी मिलना चाहिए, क्योंकि गोली पूछ के नहीं लगती कि तुमारी नोकरी पक्की हो गई या अगनी वीरों, जब गोली चलती है, वो सीना पार कर जाती है, इसलिए आप सबसे अनुरोध ह कि इस वीडियो के जादा से ज़्यादा करें और लोगों की आंके खोलिये कि कम से कम देश की मिट्टी के लिए जो अपनी जान दे देते हैं सरुम बलिदां BAR नहीं दोनों एक ही मिट्टी के सईद हुए एक भारत माता के लिए और इतना अंतर, इस सरकारे नहीं हैं, यह वो लोग हैं जो इस मात्र भूमी के लिए कभी भी मन मिटने के लिए तयार रहते हैं, आज आपने उनको भी बांट दिया धर्म के नाम पे जैसे बाटा था, आज इनको भी बांट दिया, इनकी जात बनाती दो अलग एक ही आर्मी की दो जात बनाती एक अगनी वीर और एक आर्मी जैसे अलग जातों में तो बाठी रखा है पुरा मुल्क आज ये भी बट गया है तो आज सबसे अनरोध है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ओता कि पहुंचा है ताकि आने वाले अगने कोई भी जो इस देश का वीर शपूतो उसको मान शमान मिले और उसके हिसे का पूरा समयमान उसके परिवार को मिले जै हिंद जै फार